नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Arvind Namdeo. मैं Shivalaya Hospital कोलार Bhopal में पेट एवं लिवर रोग विशेषज्ञ के रूप में कार्यरत हूं। मैंने एक वीडियो किया था IBS पे, irritable bowel syndrome. मुझे ऐसा लगता है बहुत कॉमन है ये, बहुत सारे लोगों को इस तरह की परेशानी डायग्नोज होती है। आपके डॉक्टर्स कहते हैं कि अल्टीमेटली जो लंबे समय से पेट से परेशान रहते हैं, पेट की तकलीफ से, तो उनका डायग्नोसिस irritable bowel syndrome बनता भी है और ये काफ़ी लंबे समय तक परेशान भी करता है। मेरे कमेंट बॉक्स में कई कमेंट्स भी आए, कुछ लोग की बातों से ऐसा लगा कि वो बहुत परेशान, फ्रस्ट्रेटेड भी हैं कि IBS कभी ठीक नहीं होता और इसका कोई इलाज नहीं है, और कई डॉक्टर्स वो बदल चुके होते हैं सालों तक उनके पास, जब वो हमारे पास भी आते हैं तो इतनी सारी फाइलें होती हैं उनके पास। तो यहाँ कुछ चीज़ों पे मैं थोड़ा सा और इंसाइट देना चाहूँगा कि एक्चुअली में ऐसा क्यों होता है कि आदमी परेशान रहता है और उसके पास ढेर सारी फाइल्स हो जाती हैं, यानी वो अपने शहर के लगभग सभी डॉक्टरों से मिल चुका होता है, फिर भी वो परेशान रहता है। लेकिन आप देखेंगे कि उसको कभी ये नहीं होता कि वो उसके ब्लड रिपोर्ट्स या उसके टेस्ट में कुछ नेगेटिव या कुछ कमी आ रही हो। आप देखेंगे कि IBS के सभी पेशेंट्स के सारे टेस्ट लगभग लगभग नॉर्मल आते हैं। तो ये चीज़ें आपको क्या समझाती हैं? मतलब थोड़ा पेशेंट को मैं ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन पे, मतलब IBS ka ilaj हम जीवन शैली को बदल के या आहार को बदल के कैसे कर सकते हैं, मैं सिर्फ उस पर कुछ इंसाइट दूंगा, कुछ बातें करूंगा। क्योंकि IBS का जैसा नाम है irritable bowel syndrome, ये बहुत हद तक आंतों के, इसकी थ्योरीज भी कई हैं और ये मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूं कि आंतों का चिड़चिड़ापन होता है, मोटिलिटी डिसऑर्डर है, आपके जो पेट की चीज़ें हैं ये सिर्फ पेट से संबंधित नहीं है, कई बार आपके ब्रेन से, आपकी सोच से भी इस पे असर होता है। तो IBS का जब हम इलाज करते हैं या उसमें हम जब भी कुछ चीज़ समझाते हैं तो डेफिनेटली उसका कारण समझने की कोशिश करनी होती है। और इसमें इलाज के कंपोनेंट में चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट आती है। एक तो काउंसलिंग, यानी आप अपने डॉक्टर पे थोड़ा फेथ रखें, वो आपको समय दे और आप उनसे अच्छे से अपनी सारी प्रॉब्लम डिस्कस कर सकें। Most of the time back of the mind patient के कहीं ना कहीं पुराने एक्सपीरियंसेस, पुरानी कुछ प्रॉब्लम्स या करंट में प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं जो आपको इरिटेटेड, चिड़चिड़ापन, एंग्जाइटी या परेशान या डिप्रेस रखता है और जिसके चलते symptoms पेट में आते हैं। इसलिए आपके डॉक्टर से आपका रैपो होना बहुत ज़रूरी है कि वो आपको प्रॉपर काउंसलिंग के साथ धीरे धीरे बिहेवियरल थेरेपी और उसके साथ आपको इम्प्रूव कर सके। इसके बाद जो दूसरी कंपोनेंट है IBS के ट्रीटमेंट में वो है आपकी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। कई बार आपको स्वयं नहीं पता होता कि ज़िंदगी में क्या-क्या गलतियां आप कर रहे होते हैं डेली बेसिस पे, तो वो थोड़ा सुधारना होता है। तीसरा डेफिनेटली डाइट का इसमें इंपॉर्टेंस है, कुछ डाइट की चीज़ों पे हमें ध्यान होता है, मतलब हेल्दी डाइट होनी चाहिए। और चौथा कंपोनेंट डेफिनेटली मेडिसिन का होता है। कई तरह की दवाइयाँ होती हैं IBS में, including anti anxiety, anti depression, ये सब ड्रग्स भी यूज़ करनी होती हैं। और उसके बाद जो है आप समझते हैं कि लंबे समय तक आपकी counselling, behavioural therapy, diet, lifestyle modification और मेडिसिन से कई मरीज ठीक हो जाते हैं। ये ना समझे कि IBS के पेशेंट ठीक नहीं हो सकते, उनको ठीक होने के लिए काफ़ी मतलब ऐसा समझ ले कि मेहनत करनी होती है और धीरे धीरे वो अगर अपनी प्रॉब्लम को समझे तो ठीक भी हो जाते हैं। मैं यहाँ पे फोकस करूंगा कि आपको डॉक्टर्स के पास ना जाना पड़े, यानी कि काउंसलिंग और लाइफस्टाइल मतलब मेडिसिन के बगैर कैसे IBS को ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ दो चीज़ें बचती हैं अपनी। नंबर एक कि आप जो है अपनी लाइफस्टाइल में क्या-क्या परिवर्तन लाएं। तो देखिए यहाँ कॉन्सेप्ट बहुत बेसिक से हैं, स्ट्रेस को हटाना होगा लाइफ से, और उसके लिए बहुत सिंपल सी दो तीन चीज़ें अगर आप करें तो आपकी लाइफ में स्ट्रेस काफ़ी कम हो सकता है। नंबर एक, आपकी फिजिकल फिटनेस पे ध्यान देना होगा आपको, और उसके लिए सबसे आसान है कि आप दो चीज़ें ज़रूर करें, समय से सोना, समय से जागना। ये बहुत बेसिक सी चीज़ है लेकिन लोग नहीं कर पाते, और ये मुझे लगता है हमारे बहुत प्राइमरी स्कूल से ही सिखाया जाता है, early to bed early to rise, but ये लोगों से नहीं होती। तो अगर आपकी ये जो स्लीपिंग पैटर्न है, अगर आपका ये ठीक है, तो आप ये समझ लें कि आप बायोलॉजिकल रिदम में आएंगे, आपकी बॉडी रिदम में रहेगी, तो आपकी इंटेस्टाइन गट फ्लोरा भी रिदम में रहेगी। ये सबसे बेसिक सी चीज़। दूसरी बेसिक सी चीज़ है हेल्दी डाइट, और हेल्दी डाइट का मतलब होता है ऐसा खाना जिसमें आपके सारे कंपोनेंट्स प्रॉपर हों, और उसके लिए आप जितना नेचुरल डाइट पे रहेंगे, हाई फाइबर डाइट पे रहेंगे, मतलब सलाद वगैरह ज़्यादा खाएं, खाने में जो है फैट और जितना भी प्रोसेस्ड चीज़ें हैं वो कम रखें, नेचुरल चीज़ें ज़्यादा खाएं। That is always always helpful for your gut. आपकी आंतों को वो हेल्दी बनाती है, फाइबर्स आपकी आंतों को हमेशा हेल्दी बनाते हैं, इसलिए सलाद का कंपोनेंट अपने खाने में हमेशा ज़्यादा रखें, चाहे कैसा भी IBS हो, आपका डायरिया प्रोडोमिनेंट हो या कॉन्स्टिपेशन प्रोडोमिनेंट हो या मिक्स्ड हो, ये तीन तरह के होते हैं, आप मेरे दूसरे वीडियो में समझ सकते हैं इसको। तो हाई फाइबर्स जो है ये आपको हमेशा हेल्प करेंगे। दूसरा, पानी अच्छे से पी के रखें। मतलब लोग दिन भर काम करते हैं, लोग इस तरह से रहते हैं कि पानी भी नहीं पीते ठीक से। अब ये कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, लेकिन अगर आप दिन में दो से तीन लीटर पानी पी रहे हैं तो आप अपने आप को प्रॉपरली हाइड्रेट रख रहे हैं। हाइड्रेट रखेंगे आपको ग्लो आएगा, स्ट्रेस कम होगा, चिड़चिड़ापन कम होगा, आपका जो फोकस है बेहतर बनेगा, तो आपकी इंटेस्टाइन भी अच्छी रहेगी। तो अगर मैं बोलूँ कि लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में अगर आप ये दो तीन चीज़ों का कंपोनेंट को इन्वॉल्व करें, IBS में डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। एक, आपका सोना उठना खाने का टाइमिंग। दूसरा, high fibre diet, natural fibres वो ज़्यादा अच्छे से खाएं। तीसरा, पानी खूब अच्छे से पी के रखें। और इसके अलावा एक चीज़ अगर आप बहुत अच्छे से इंक्लूड कर लें अपनी लाइफस्टाइल में, जिसको बोलते हैं एक्सरसाइज। मैं हमेशा कहता हूँ अपने पेशेंट्स को, not only IBS but बाकी भी सारे पेशेंट, और आप देखेंगे कि डॉक्टर्स जो है इवन हाइपरटेंशन, डायबिटीज, जो लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज, उसमें हमेशा एक चीज़ पे स्ट्रेस देते हैं, exercise. Because we are blessed now, हमारे पास इतनी सारी चीज़ें हैं कि वी आर वेरी कंफर्टेबल. अगर हम ना भी एक्सरसाइज करें तो हमारे सारे काम होते हैं, गाड़ी में बैठ गए हैं, आपके सपोर्टिंग स्टाफ होते हैं। बट जो लोग नहीं है, मतलब मुझे लगता है कि अगर एक्सरसाइज, अच्छा एक्सरसाइज कोई बहुत ज़्यादा भी नहीं कर रहा, अगर आप 25 से 30 मिनट डेली एरोबिक एक्सरसाइज कार्डियो करते हैं, कुछ नहीं अगर ब्रिस्क रनिंग ही करते हैं, थोड़ा सा शरीर को थकाइए अपना, और थकान तब होगी जब आप अपने बेसल मेटाबॉलिक रेट को ऊपर ले जाएंगे, यानी आपकी धड़कन बढ़ेगी, आपकी सांस फूलेगी, आपको थोड़ा सा थकान आएगी। That is always a good thing. वो आपकी बॉडी को एक तरह से स्टिमुलेट करता है। और ये जो स्टिमुलेशन है, जो फिजिकल एक्टिविटी है, ये जैसे मसल्स बाहर पूरे आपकी स्केलेटल या वॉलंटरी मसल्स एक्टिवेट होती हैं, वैसे ही आपकी इनवॉलंटरी मसल्स यानी इंटेस्टाइन की जो मसल्स हैं उनको भी मूवमेंट या स्टिमुलेशन मिलता है। और वो जो आपकी रिदम बिगड़ी हुई है मोटर एक्टिविटी जो आपकी पेट की, जिसको IBS बोलते हैं, वहां पे भी डेफिनेटली एक्सरसाइज से फायदा होता है। तो अगर आप IBS का स्वयं इलाज करना चाहते हैं तो लाइफ में स्ट्रेस कम करें, पुराने जो अनुभव है उनको निकाल के फेंकिए, थोड़ा सा योगा, थोड़ा सा फोकस करें, कंसंट्रेट करें, रूटीन अच्छा रखें, खान पीन टाइम से करें, आप उसके साथ में डाइट थोड़ा जो आपकी फूड चॉइस है वो बेहतर हो, हाई फाइबर की तरफ हो, नेचुरल हो। आप अपने एक्सरसाइज को रूटीन में लाएं, जब भी टाइम मिलता है, बेस्ट टाइम मॉर्निंग होता है डेफिनेटली, बट जो भी टाइम मिलता है दोपहर का या शाम का, इवन रात में भी अगर आप टहलने जाते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको स्ट्रेस फ्री करती हैं। और अगर आप अपनी लाइफ में स्ट्रेस कम करेंगे तो IBS का भी इलाज हो सकता है। बेसिकली irritable bowel syndrome को हम ऐसा भी कह सकते हैं कि ये कोई बीमारी नहीं है, ये आपके कुछ पुराने अनुभव, कुछ आपका व्यवहार जो नेचर है, और उसके बाद कुछ आपका कोपिंग बिहेवियर, जो प्रॉब्लम्स आती है उसको आप कैसे कोप अप करते हैं, एंजाइटी या डिप्रेशन में कैसे उसको बैलेंस करते हैं, वो सब कंपोनेंट इसमें इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए IBS की चीज़ों में आपका डॉक्टर का रोल बड़ा लिमिटेड हो जाता है। वो जनरली आपको काउंसलिंग के साथ कुछ मेडिसिन के साथ हेल्प करते हैं। Otherwise it's a lifestyle disease, आपको अपनी लाइफस्टाइल ठीक रखनी होगी तो डेफिनेटली आपका IBS भी ठीक रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। फिर भी कुछ कंफ्यूजन या कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नमस्कार।